और आज राजधानी के अनुरूप चारों तरफ विकास दिखता है, उसी से प्रेरणा लेकर वार्डों में काम करना। अब हमारे यहाँ छोटी बस्तियाँ हैं, लेकिन वो छोटी बस्तियों में समझदार लोग रहते हैं, बहुत लोग रहते हैं, तो उनके लिए काम करने में एक आत्मसंतुष्टि भी मिलती है।
हम खासकर देखें स्लम बस्तियों में आप काफ़ी लोकप्रिय हैं, मसीहा के रूप में आपको याद करते हैं। इतनी लोकप्रियता, इतना काम, आप नगर निगम के सभापति भी हैं, कैसा निभा सकते हैं, थोड़ा विस्तार से।
आज सुबह जब लोग घर से उठते हैं और गाड़ी वाला आया घर से कचरा निकाल के जब शुरुआत करते हैं, तो 2017 में जब हमने इन चीज़ों को शुरू किया तो अब ये महानगर की श्रेणी में आ गया रायपुर, उस तर्ज पर हमने विकास किया।
हम जाकर देखें खासकर अरविंद नगर पेंशनवाड़ा कुंदरापारा में बस्तियों में लोग एक शौचालय नहीं बना सकते हैं, आपने छः छः सात सात शौचालय बनाकर उनको उपलब्ध कराया है। ये सोच कहाँ से आई है?
लोगों को बस्तियों में जाना चाहिए और देखना चाहिए कि वहाँ कितने लर्नेड लोग हैं, वहाँ से सीखने को मिलता है आम लोगों को। अरविंद नगर बस्ती ऐसी बस्ती है जहाँ पर संस्कार और संस्कृति की संरचना अगर किसी को देखना है तो ये कुंदरापारा में चले जाएं, अरविंद नगर बस्ती में चले जाएं, यहाँ यादव पारा जो बस्ती है वहाँ चले जाएं, और जनपद के सीईओ जैसे लेवल के लोग रहते हैं वहाँ। घर छोटा है लेकिन दिल बड़ा है उनका।
दक्षिण में उपचुनाव होने हैं, दो माह तीन माह अभी घोषणा नहीं हुए हैं और अंदर खाने काफ़ी लोगों के बीच में लोग कह रहे हैं कांग्रेस का प्रत्याशी तो तय है, सिर्फ घोषणा होना बाकी है। Pramod Dubey जी वहाँ से कांग्रेस के प्रत्याशी बनाए जा सकते हैं, ऐसे अंदर खाने चर्चा है, क्या कहेंगे? जय जोहार chhattisgarh, आप मन देखा था news72। news72 आज आशीर्वाद भवन आई हुई है, जहां पर ये भगवती चरण शुक्ल वार्ड के अंतर्गत आता है। हमारे से हम भेंट कर रहे हैं यहाँ के पार्षद और सभापति Pramod Dubey जी से हम, और हम वार्ड सर्वे में हैं आपके भगवती चरण शुक्ल वार्ड में। news72 सर्वे करने निकल रही है, लोगों के डोर टू डोर जा रही है। हम खासकर देखें स्लम बस्तियों में आप काफ़ी लोकप्रिय हैं, मसीहा के रूप में आपको याद करते हैं। इतनी लोकप्रियता, इतना काम, आप नगर निगम के सभापति भी हैं, कैसा निभा सकते हैं, थोड़ा विस्तार से बताएं।
नहीं, ये तो हमारे संस्कार हैं और लगातार मैं 3 बार पार्षद रहा, महापौर रहा इस शहर में। जनता ने डायरेक्ट इलेक्शन में मुझे चुनाव जिताया है, तो कहीं ना कहीं ये जितनी चीज़ें होती हैं वो यहाँ नालंदा लाइब्रेरी हमने बनाई, यहाँ सेंट्रल लाइब्रेरी हमने बनाई, यहाँ हमने विसर्जन कुंड बनाया, तो ये बहुत सारी ऐसी अनोखी चीज़ें हैं जो रायपुर शहर के लिए अत्यावश्यक थी। तेलीबांधा तालाब तो पटने की कगार पर था, कटोरा तालाब का अस्तित्व समाप्त होने पर आ गया था। ये जो शहर है ये मूलतः तालाबों और मंदिरों का शहर है और तालाब लगभग पटने की कगार पर थे। तो 50 तालाबों पर तो हमने काम किया, चाहे वो नरैया तालाब हो, चाहे वो कटोरा तालाब हो। देश का सबसे ऊंचा झंडा, गर्व करने की बात है कि बयासी मीटर का झंडा हमारे रायपुर शहर में लगा हुआ है तेलीबांधा में। वहाँ से लेकर गार्डन हम लोगों ने बनवाया लगभग चौरासी गार्डन, और ऑक्सीजन आपके सामने में उदाहरण है कि शहर के बीच में हमने इतना बड़ा ऑक्सीजन बनाया, मल्टी लेवल पार्किंग बनाई, 933 हमने कैमरे लगाए। तो अब ये शहर जो था वो 100 स्मार्ट सिटी में लाने के लिए बड़ी चैलेंज थी हमारे पास। आज सुबह जब लोग घर से उठते हैं और गाड़ी वाला आया घर से कचरा निकाल के जब शुरुआत करते हैं, तो 2017 में जब हमने इन चीज़ों को शुरू किया तो अब ये महानगर की श्रेणी में आ गया रायपुर। उस तर्ज पर हमने विकास किया और आज राजधानी के अनुरूप चारों तरफ विकास दिखता है। उसी से प्रेरणा लेकर वार्डों में काम करना। अब हमारे यहाँ छोटी बस्तियाँ हैं, लेकिन वो छोटी बस्तियों में समझदार लोग रहते हैं, बहुत लोग रहते हैं, तो उनके लिए काम करने में एक आत्मसंतुष्टि भी मिलती है। और हम ये भी कहें कि अगर मतदान करने की अगर बात आती है तो अगर 60 परसेंट पैंसठ परसेंट अगर मतदान होता है तो मैक्सिमम मतदान करने वाले वही लोग हैं, तो समझदार तो वही लोग हैं।
हम जाकर देखें, खासकर अरविंद नगर पेंशनवाड़ा कुंदरापारा में बस्तियों में लोग एक शौचालय नहीं बना सकते हैं, आपने छः छः सात सात शौचालय बनाकर उनको उपलब्ध कराया है। ये सोच कहाँ से आई है?
ये नीड थी उनकी। और जब आप जैसे सुधी पत्रकार हों और हमारे समाज सेवी संस्था के बहुत सारे लोग हों, तो निश्चित रूप से अब उनकी बहुत ज़्यादा डिमांड नहीं होती और लोगों को बस्तियों में जाना चाहिए और देखना चाहिए कि वहाँ कितने लर्नेड लोग हैं, वहाँ से सीखने को मिलता है आम लोगों को। अरविंद नगर बस्ती ऐसी बस्ती है जहाँ पर संस्कार और संस्कृति की संरचना अगर किसी को देखना है तो ये कुंदरापारा में चले जाएं, अरविंद नगर बस्ती में चले जाएं, यहाँ यादव पारा जो बस्ती है वहाँ चले जाएं, और जनपद के सीईओ जैसे लेवल के लोग रहते हैं वहाँ। घर छोटा है लेकिन दिल बड़ा है उनका। तो इस प्रकार के लोग हैं और उन्हीं से प्रेरणा मिल मिलती है हमको, और इसीलिए हम लोग काम करने में, वहाँ पानी की समस्या थी बहुत दिनों तक, अब दिन भर पानी आता है।
दिन भर पानी बह रहा था, हम जाकर देखें। आप प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन चुकी है, कानून व्यवस्था पर आप क्या कहेंगे विशेष रूप से?
सभी व्यवस्था गड़बड़ाई हुई। कानून व्यवस्था पर आप देख रहे हैं तो कानून व्यवस्था गड़बड़ाई है। आठ दिन पहले एक जिम्मेदार मंत्री हैं टंकराम वर्मा जी, उन्होंने ट्रांसफ़र किया एक सौ पंचानवे लोगों का, 150 लोगों को स्टे मिल गया। तो इतने जब सूधी लोग बैठे हैं यहाँ मंत्रिमंडल में, विजय शर्मा जी के कॉन्स्टिट्यूएंसी में तो अजीब स्थिति आ गई कि तीन तीन लोगों का मर्डर हो गया। आज कवर्धा पूरा प्रदेश में कवर्धा जल रहा है। बलौदाबाजार की घटना हुई, देखिए आपकी कलेक्ट्रेट को उड़ा दिया गया। आज तक के हम लोगों ने, हमारी उम्र पचपन साल हो रही है, लेकिन हमने कभी ऐसी घटनाएँ कभी न देखी थी न सुनी थी। कलेक्टर के ऑफिस को अगर जला दिए, जब कलेक्टर सुरक्षित नहीं है, एसपी सुरक्षित नहीं है, तो आम आदमी कहाँ से सुरक्षित रहेगा इस प्रदेश में? तो साय साहब की जो सरकार है वो कंफ्यूज है। चार चार पाँच पाँच मंत्री हैं, कोई भी कुछ भी बोले जा रहा है। आप देखिए स्थिति कितनी बदतर हो चुकी है। तेरह सौ चवालीस स्कूल लगभग बंद करने के कगार पर है। ये ऑफिशियल स्टेटमेंट है एजुकेशन डिपार्टमेंट का कि तेरह सौ चालीस स्कूल में बच्चे ही नहीं पढ़ रहे हैं। मतलब ये स्थिति अगर कहीं किसी प्रदेश में आ जाए तो ये तो निश्चित रूप से सोचनीय विषय है। और हम बेरोजगारी के दर को लगातार बढ़ा रहे हैं। ये सरकार तीस हज़ार करोड़ रुपया मात्र छः महीने में कर्जा ले ली है। प्रति व्यक्ति कितना कर्जा वो रहे, एक हज़ार रुपया आप महतारी वंदन में दे रहे हो, बिजली बिल को आप तिगुना कर दिए। भूपेश बघेल जी की ने जो चार सौ यूनिट तक फ्री रखी थी उसको ख़त्म कर दिया। अब वो जिनका बिजली बिल पाँच सौ रुपया आ रहा था उसका बिजली बिल दो हज़ार रुपया आ रहा है। तो ये ये मतलब ये किसकी सरकार है, ये तो लोग समझते हैं। ये तो
राष्ट्रीय स्तर पर राहुल गांधी पर भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के द्वारा ये धमकी दी जा रही है, क्या कहेंगे इस पर आप?
देखिए, ये अंतिम पराकाष्ठा है किसी चीज़ की कि राहुल गांधी के ऊपर एक तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो हैं, जिम्मेदार हैं वो, उन्होंने कह दिया कि जो इनकी दादी का हाल हुआ था वो हाल इनका भी कर देंगे। लेकिन इस देश में इन चीज़ों को लोग पसंद नहीं करते। आप, और आश्चर्य की बात यह है कि देश के गृह मंत्री चुप हैं, आश्चर्य की बात है माननीय प्रधानमंत्री जी चुप हैं, राहुल गांधी विपक्ष के नेता हैं। और जिनके परिवार में, जिनके घर में तीन तीन प्रधानमंत्री रहे हों, जिसको ना पद की इच्छा है ना आकांक्षा है, तो स्वाभाविक तौर पर एक योजना बना करके जिस प्रकार से उनकी छवि को डेंट लगाने की कोशिश की, अब अरबों रुपये तो खर्च कर डाले उनकी उनकी उन सब आदतों को या उनके सब उनको घेरने के लिए, उनकी इमेज को डेंट करने के लिए। तो अब उसमें भी अब सक्सेस नहीं हो पा रहे हैं तो कुछ भी बात कर रहे हैं। अब कहाँ से देखिए आप, नया प्रसाद का मामला आ गया। अब इस प्रकार की जब राजनीति चलने लग जाए कि एक देश, एक प्रदेश का जिम्मेदार मुख्यमंत्री जो एनडीए का एक प्रमुख घटक दल का एक साथी है, वो अगर कह दे कि प्रसाद में इस प्रकार की चीज़ें हैं, तो ये तो आश्चर्य वाली बात है कि देश जा कहाँ रहा है।
हम किस ओर जा रहे हैं? हम तो सौ साल पीछे चले गए। आज आज डॉलर के रेट को आप देख लीजिए, डे बाय डे बढ़ रहे हैं। सुषमा स्वराज जी कहती थी कि अगर रुपये का रेट गिर रहा है तो सरकार की स्थिति आप भली भांति समझ लीजिए कि सरकार कितनी नीचे तक गिर रही है। वो स्थिति परिस्थितियाँ हैं।
दक्षिण में उपचुनाव होने हैं, दो माह तीन माह अभी घोषणा नहीं हुए हैं और अंदर खाने काफ़ी लोगों के बीच में लोग कह रहे हैं कांग्रेस का प्रत्याशी तो तय है, सिर्फ घोषणा होना बाकी है। Pramod Dubey जी वहाँ से कांग्रेस के प्रत्याशी बनाए जा सकते हैं, ऐसे अंदर खाने चर्चा है, क्या कहेंगे?
नहीं, मैंने <clears throat> अपनी दावेदारी ज़रूर की है, लेकिन ये तो हाई कमान का काम है। मुझे टिकट मिली या मत मिले, जिस किसी को भी आज तक टिकट मिली है उनके लिए मैं तन मन धन से ईमानदारी से काम करते आया हूँ। मुझे भी टिकट मिलेगी तो ये मेरे साथी, मेरे भाई लोग खड़े हुए हैं, आप लोग सब हैं। और मैंने धरातल में राजनीति की है इसलिए, और भारतीय जनता पार्टी के वर्तमान की जो स्थिति है वो सबको देखते हुए अब बाकी सब काम जो है वो हाई कमान का है। हाई कमान जैसा निर्देश देगी उसका पालन करेंगे।
ये थे Pramod Dubey जी, नगर निगम में सभापति हैं, यहाँ सांसद चुनाव लड़ चुके हैं और लोगों के बीच में काफ़ी लोकप्रिय हैं। सभापति के पद पर रहते हुए उन्होंने पार्षद का दायित्व तो यहाँ भगवती चरण शुक्ल वार्ड से करोड़ों के काम कराए हैं। आप देखते रहे news72, मैं हूँ हरिबंधु नायक। नमस्कार।